दीप मॉर्निंग डाउ को क्या हो गया? एकाएक
आई डोंट थिंक कुछ ऐसा बड़ा ट्रिगर आया है। अगर चार दिन की तेजी है, घबराने वाली बात नहीं है, चार दिन की तेजी है, लंबे वीकेंड के बाद आप आ रहे हैं, थोड़ा नतीजों का रिएक्शन है, तो उस हिसाब से आपने देखा कि थोड़ी आपने कूल ऑफ होते हुए देखा है, करीब एक परसेंट सवा एक परसेंट गिरा है।
अच्छा घबराने वाली बात नहीं है।
पर हाँ, 400 पॉइंट फिसला है, शुरुआत अच्छी हुई थी, उसके बाद डेज लो पर बंद हुआ, पर थोड़ा मिला जुला आप एक्शन यूएस में देखते थे। तो वैसे तो आप कहेंगे तो डाउ में चार दिन की तेजी पर ब्रेक लगा है, बट उसके सामने आपने देखा है कि Nasdaq पर लगातार सातवें दिन बढ़त भी आती हुई देखिए, तो दोनों बेसिस पर अगर आप देखें तो थोड़ा मिला जुला ही एक्शन यूएस में आते हुए दिखा। थोड़ी हल्का मूव थी, हम जब बंद हो रहे थे तो करीब 100 पॉइंट नीचे आपको डाउ फ्यूचर्स दिख रहे थे, तो उसके सामने अगर आप देखेंगे तो 400 पॉइंट नीचे फिसला है, बट उसके सामने Nasdaq फ्यूचर्स भी आपको आधा परसेंट नीचे दिख रहे थे, उसके सामने अगर आप देखेंगे तो Nasdaq पॉजिटिव ही क्लोज हुआ है। तो उतने ज्यादा खराब भी संकेत है नहीं, कुछ ऐसा बड़ा एक्शन हुआ नहीं था अमेरिकी बाजारों में। 10 साल की बॉन्ड यील्ड देखेंगे तो हल्की बढ़त के साथ 3.55% पर आ गई है। थोड़ा नतीजों का रिएक्शन ज्यादा आपको आते हुए दिख रहा था बाजार में, स्पेशली बैंक्स के जो नतीजे थे, तो इसकी वजह से आप कह सकते हैं कि डाउ पर थोड़ी शार्प मूव ज्यादा आपको आती हुई दिखी। Goldmansachs की बात करें तो यहाँ पर नतीजे नतीजों ने बाजार को निराश किया, इसलिए Stock छह साढ़े छह परसेंट आपको फिसल कर आते हुए दिखा है। कमजोरी थी Goldmansachs के शेयर में, क्योंकि इनका मुनाफा जो है वो 69% फिसल कर आया है, तो वहां से थोड़ा एक्शन कम हुआ है। डील मेकिंग जो बिजनेस था उसमें एक स्लम्प की वजह से हम देख रहे हैं कि यहां पर गिरावट थी, पर उसके सामने MorganStanley इसका शेयर 6% उछला भी है, क्योंकि यहां पर नतीजे अच्छे आए तो दिखे थे, स्पेशली जो इनका वेल्थ मैनेजमेंट बिजनेस है वहां से आपने अच्छे प्रदर्शन देखा था। तो दोनों तरफ के संकेत थे जहां तक अमेरिकी बाजारों का सवाल है। Tesla यहां पर शेयर में 7% की तेजी आपने कल आती हुई देखी, तो एक बड़ा उछाल उस काउंटर में भी बना हुआ था। इसके अलावा आज काफी इंपॉर्टेंट डेटा आने वाला है। एक तो पहले रिटेल बिक्री के आंकड़े आने वाले हैं और आ, काफी नजर रहती है कड़ी इस पर कि किस तरह का प्रदर्शन रहा है। अब दिसंबर के महीने में क्रिसमस के समय किस तरह की रिटेल बिक्री है ये देखना पड़ेगा, और अनुमान 0.8 से 1% की गिरावट का अनुमान लगाया जा रहा है। तो देखते हैं किस तरह का प्रदर्शन रहता है रिटेल बिक्री के आंकड़ों से। साथ ही प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स आने वाला है। फेड जब अपनी पॉलिसी बनाता है तो इस डेटा को काफी क्लोजली ट्रैक करता है। यहां पर आप 6.8% का अनुमान लगा रहे हैं 7.4% से गिरकर। तो देखते हैं किस तरह का प्रदर्शन रहता है, बट ये दोनों डेटा फैक्टर्स काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। एंड ऑफकोर्स नतीजों का भी सीजन America में चल रहा है तो उस पर भी रहेगी नजर। यूरोप की बात करें तो यहां पर मिला-जुला कारोबार आपको होते हुए देखा है। यहां पर आज यूरोप और यूके दोनों के इन्फ्लेशन आंकड़े आने वाले हैं, तो अगेन काफी इंपॉर्टेंट डेटा है यहां पर भी। तो America और यूरोप दोनों से आज शाम को काफी इंपॉर्टेंट डेटा आएगा, देखते हैं बाजार उससे कैसे क्यूज लेते हैं। डॉलर इंडेक्स 102 के ऊपर बरकरार है। कमोडिटीज में थोड़ा मिला-जुला एक्शन आपने बनते हुए देखा है। कच्चा तेल दो हफ्ते की ऊंचाई पर आ गया है। ब्रेंट आप नजर डालिए छियासी डॉलर के ऊपर है, इनफैक्ट छियासी पचास पर फिलहाल आपको ब्रेंट आते हुए दिख रहा है। चीन में मांग बढ़ने की उम्मीद है, बेहतर मांग की उम्मीद है, ऐसा ओपेक का कहना है और इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि कच्चे तेल में बड़ा एक्शन है। आज सुबह नेचुरल गैस थोड़ी सुस्त दिखेगी, बट कल आपने बड़ा एक्शन देखा है, 10 परसेंट तक का उछाल आपने कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स पर बनते हुए देखा। भारी उठापटक है क्योंकि वापस ठंड का सीजन बढ़ रहा है, America में ठंड तेजी से बढ़ रही है और उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि नेचुरल गैस में एक बड़ा उछाल है। यूरोप के कॉन्ट्रैक्ट्स में भी कल आपने बड़ी मूव यहां पर आती हुई देखी थी। आ, सोना ऊंचाई से फिसला है, 1920 डॉलर के करीब हमने आज आते हुए देखा था, अभी फिलहाल 1900 1910 की रेंज में आपको आते हुए दिख रहा है, तो थोड़ा ऊंचाई से वो फिसला जरूर है, बट बेस मेटल्स पर रखिए नजर। Again China factor at play है, कॉपर एल्यूमिनियम दोनों सात महीने की ऊंचाई पर आपको फिलहाल कारोबार करते हुए दिखेंगे, तो वहां पर मूव्स आ रही हैं। एग्री में थोड़ा मिला जुला कारोबार बना हुआ है, तो ओवरऑल थोड़ा सुस्त एक्शन ऑफकोर्स डाउ में देखा, थोड़ा नतीजों पर ज्यादा अमेरिकी बाजारों ने रिएक्ट किया है, बट देखते हैं आज के डेटा पर बाजार पर कैसा एक्शन रहता है। एंड ऑफकोर्स एशिया के मार्केट्स की बात करें तो Japan में आपको हल्की बढ़त अभी दिख रही है। Bank of Japan की पॉलिसी यूजुअली साढ़े आठ बजे सुबह हमारे टाइम पर आती है, वहां से क्या निकल कर आता है ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज का बड़ा इवेंट फिलहाल तो यही है, देखते हैं Bank of Japan क्या करता है।
चलिए, तो उस डेटा पर और डिटेल्स पर रहेगी नजर। शुक्रिया आपका दीप, वो पूरी डिटेल्स इंटरनेशनल मार्केट की दर्शकों के सामने रखने के लिए।